हेलो दोस्तों, ये वीडियो सीज़न 11 का सेकंड पार्ट है और इसमें मैंने कवर किए हैं एपिसोड 5, 6, 7 और 8। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बार फिर से आपको याद दिलाना चाहूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और जो बेल आइकॉन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहेंगे। एपिसोड की शुरुआत एरन से होती है जो कि एक बहुत ही बुरा सपना देख रहा था। वो अपने सपने में देखता है कि वो और ग्रेसी जंगल में खो चुके थे। जंगल में उन दोनों को चारों ओर से दुश्मन घेर लेते हैं और उन दोनों को बहुत बुरी तरह से मारने लग जाते हैं। एरन इस सपने को देखकर बहुत बुरी तरह से घबरा जाता है और उसकी नींद खुल जाती है। वो देखता है कि वो अभी भी अपने बेड के ऊपर ही है। अगले दिन सुबह जेरी एक वॉकर को अलेक्जेंड्रिया के कंपाउंड में घूमते हुए देखता है। वो दूसरों को वार्न करने के लिए चला जाता है। इधर एरन को बाहर से आती हुई कुछ आवाजें सुनाई देती है। वो तुरंत ही ग्रेसी को वार्न करता है और उसे बेसमेंट में छुप जाने के लिए कहता है। बहुत सारे वॉकर्स अलेक्जेंड्रिया की टूटी हुई वॉल में से अंदर आ जाते हैं। अलेक्जेंड्रियंस उन वॉकर्स का सामना करने लग जाते हैं। अगले सीन में कॉमनवेल्थ कम्युनिटी को दिखाया जाता है। वहां पर एक कॉमनवेल्थ ओरिएंटेशन वीडियो चल रहा था जिसके अंदर एक आदमी लेंस हॉर्नबाय व्यूअर्स को वेलकम करता है और उन्हें कॉमनवेल्थ कम्युनिटी के बारे में बताता है। वो सभी व्यूअर्स को बताता है कि कॉमनवेल्थ कम्युनिटी में इस वक्त 50,000 पॉपुलेशन है और उसकी गवर्नर पामेला मिल्टन है। कॉमनवेल्थ क्लर्क उस वीडियो को खत्म होते ही ऑफ कर देता है और वो यूजीन, यूमिको, इजेकिल और प्रिंसेस को उनके असाइन किए गए कामों के बारे में बता देता है। यूजीन क्लर्क को क्लियर करता है कि वो लोग कॉमनवेल्थ में रहना नहीं चाहते हैं। कॉमनवेल्थ क्लर्क उन सभी लोगों को केस सुपरवाइजर से मिलने के लिए कहता है। यूमिको अपने दिए हुए लेटर को देखती है। वो देखती है कि उसे एक वीआईपी इनविटेशन मिला था जिसमें उसे कॉमनवेल्थ के बारे में डिस्कस करने की अपॉर्चुनिटी मिली थी। यूमिको अपने उस लेटर को क्लर्क को दिखाती है और उससे अपने ब्रदर के बारे में पूछती है। वॉकर्स अलेक्जेंड्रिया की दीवारों के चारों ओर जमा हो गए थे। रोशिता, एरन, कैरोल और जेरी सभी दीवारों को रिपेयर करने के लिए ब्लैकस्मिथ टूल लेने के लिए हिलटॉप तक जाने की प्लानिंग बनाते हैं। अगले सीन में मैगी और निगान को दिखाया जाता है जो कि जंगल में आगे बढ़ते हुए बहुत सारे वॉकर्स को मार रहे थे। इधर एरन अपने पूरे ग्रुप के साथ हिलटॉप पहुंच जाता है। वो देखता है कि हिलटॉप वॉकर्स से भरा हुआ था। वो देखते हैं कि उनमें मौजूद ज्यादातर वॉकर्स पुराने हिलटॉप वासी थे जो कि अब वॉकर्स में कन्वर्ट हो चुके थे। जेरी और एरन उन सभी लोगों को देखकर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं और वो उन रीएनिमेटेड वॉकर्स को मार डालते हैं।
अलेक्जेंड्रिया में जुडिथ कुछ लड़कों को वॉकर्स को टॉन्ट करते हुए देख लेती है। वो उन लोगों को ऐसा करने से रोकती है। उन्हीं लड़कों में एक लड़का विंसेंट जुडिथ को उस वक्त चिढ़ाने लग जाता है। वो उसे कहता है कि मिशॉन उसे छोड़कर हमेशा के लिए जा चुकी है। जुडिथ ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और वो विंसेंट को अपने चाकू के नोक पर ले लेती है। ग्रेसी तुरंत ही उन दोनों के बीच में सुलह करवाती है। इधर मैगी और निगान दोनों ही सप्लाई डिपोट तक पहुँच चुके थे। वो देखते हैं कि सप्लाई डिपोट पूरी तरह से खाली था। वो दोनों मिलकर फ़ूड ढूँढने के लिए आगे की प्लानिंग बनाते हैं। अगले सीन में कॉमनवेल्थ कम्युनिटी को दिखाया जाता है। युमिको एक बेकरी में जाती है और वहाँ वो अपने भाई टॉमी को देखती है। टॉमी भी युमिको को देखकर चौंक जाता है। इधर हिल टॉप में एरन अपने पूरे ग्रुप के साथ फ़ूड सप्लाईज को ढूंढ रहा था। वो सभी लोग वॉकर्स को एक पैटर्न में मूव करते हुए देखते हैं। वो लोग समझ जाते हैं कि उन वॉकर्स के बीच में विस्पर्स मौजूद हैं। एरन तुरंत ही उस विस्पर को पकड़ लेता है और वो उसके मास्क को उतार देता है। लीडिया तुरंत ही उस विस्पर को पहचान जाती है और एरन से उसे न मारने के लिए कहती है। कॉमनवेल्थ में स्टेफनी यूजीन को आइसक्रीम खिलाने के लिए ले जाती है। वो लोग एक क्लर्क को गवर्नर मिल्टन के लिए स्पेशल आइसक्रीम पैक करते हुए देखते हैं। यूजीन स्टेफनी से पूछता है कि वो लोग कॉमनवेल्थ से बाहर किस तरह से निकल सकते थे। स्टेफनी यूजीन को रेडियो के थ्रू उसके लोगों से उसकी बात कराने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन वो यूजीन से इन सब प्रोसेस के लिए कुछ समय मांगती है। एजेकिल और प्रिंसेस आकर यूजीन को बताते हैं कि वो लोग केस सुपरवाइजर से पाँच हफ़्ते तक बात नहीं कर सकते थे। उनकी इस बात को सुनकर यूजीन स्टेफनी से पूछता है कि वो लोग अनऑफिशियली रेडियो पर किस तरह से अलेक्जेंड्रिया से कांटेक्ट कर सकते थे। मर्सर दूर खड़ा हुआ इन सभी लोगों को बहुत ही सस्पिशियसली वॉच कर रहा था। अलेक्जेंड्रिया में जुडिथ अपने घर वापस लौटकर आ जाती है। उसे अपना और कार्ल का हैंडप्रिंट ज़मीन पर टूटा पड़ा हुआ दिखाई देता है। वो विंसेंट से उसके टूटने के बारे में बात करती है, लेकिन विंसेंट जुडिथ को इस बारे में झूठ बोल देता है। जुडिथ उस कीपसेक को लेकर पोर्च में आकर बैठ जाती है। रोशिता जुडिथ को वहाँ बैठा हुआ देखकर उसके पास आ जाती है और वो जुडिथ को रोता हुआ देखकर उसे चुप करवाती है। हिलटॉप में एरन उस विस्पर को पकड़ चुका था जिसका नाम केत था और उससे वो सवाल पूछने लग जाता है। केत एरन को बताता है कि वो अकेला विस्पर है जो कि हिलटॉप में मौजूद है और बाकी विस्पर्स मारे जा चुके हैं। लीडिया भी उस वक्त केत का साथ देती है, लेकिन एरन कैद की किसी भी बातों का बिलीव नहीं करता। जेरी और एरन दोनों ही कैद को जेल के अंदर लेकर आते हैं। उन्हें वहाँ छिपे हुए बहुत सारे विस्पर्स दिखाई दे जाते हैं। कैथ उन लोगों को बताता है कि अब वो कुछ लोग ही बचे हुए हैं। जेरी को वहीं एक विस्पर के पास नाबिला का स्कार्फ दिखाई दे जाता है। जेरी समझ जाता है कि उन्हीं विस्पर्स ने अलेक्जेंड्रिया को जलाया था। तभी कैथ एक नाइफ को पकड़कर एरन के ऊपर अटैक कर देता है और वो अपने सभी साथियों को वहाँ से बाहर जाने के लिए कहता है।
कॉमनवेल्थ में स्टेफनी यूजीन, इजेकल और प्रिंसेस को ट्रेन स्टेशन तक लेकर आ जाती है। ट्रेन स्टेशन उस वक्त वेरियस कॉमनवेल्थ एजेंसीज के लिए एक हेडक्वार्टर की तरह काम कर रहा था। स्टेफनी यूजीन को चुपके से रेडियो रूम तक ले जाती है। इधर युमिको और टॉमी की मुलाकात हो चुकी थी। टॉमी युमिको को अपने कॉमनवेल्थ कम्युनिटी को ज्वाइन करने के बारे में बताता है। युमिको टॉमी से अपने सभी लोगों को कॉमनवेल्थ कम्युनिटी के अंदर लाने के बारे में बात करती है। टॉमी युमिको को बताता है कि अगर वो उनके बनाए हुए रूल्स को फॉलो करेंगे तो वो इजीली उनकी कम्युनिटी के अंदर आ सकते थे। इधर प्रिंसेस मर्सर को ट्रेन स्टेशन के अंदर आते हुए देख लेती है। वो मर्सर का ध्यान डाइवर्ट करने के लिए उसके साथ फ्लर्ट करने लग जाती है। मर्सर प्रिंसेस की इन सब बातों पर कोई भी ध्यान नहीं देता और वो बिल्कुल चुप ही रहता है। हिलटॉप में एरन और जेरी दोनों ही मिलकर केत को एक रेफ्ट के ऊपर बांध चुके थे। वो दोनों मिलकर कैथ से और विस्पर्स के बारे में इंफॉर्मेशन मांगते हैं। केत लीडिया से अपने सभी लोगों की मदद करने के लिए कहता है। एरन तुरंत ही एक वॉकर को कैद के ऊपर ढकेल देता है। वो वॉकर कैद के हाथ के ऊपर बाइट कर लेता है। एरन कैद को कहता है कि अगर वो उसे इंफॉर्मेशन देने के लिए तैयार हो जाए तो वो उसके हाथ को काटकर उसकी मदद कर सकता था। कैरोल जो कि वहां पर पहुंच चुकी थी, वो तुरंत ही उस वॉकर को मार डालती है। कैरोल एरन को बदले में अंधा न होने के लिए कहती है। कॉमनवेल्थ में यूजीन रेडियो पर रोशिदा से कांटेक्ट कर लेता है और उसे कॉमनवेल्थ कम्युनिटी के बारे में और अपने सभी साथियों के सेफ होने के बारे में बता देता है। रोशिदा यूजीन को अलेक्जेंड्रिया के प्रेजेंट सिचुएशन के बारे में बता देती है। वो लोग ज़्यादा बात नहीं कर पाते और उन लोगों का कनेक्शन टूट जाता है। मर्सर तुरंत ही वहां पर पहुंच जाता है और वो यूजीन और स्टेफनी को अरेस्ट कर लेता है। वो जैकिल और प्रिंसेस को जो कि हॉलवे में मौजूद थे, उन लोगों को भी अरेस्ट कर लेता है। अगले सीन में निगान को दिखाया जाता है, जो कि सप्लाई डिपोट में मौजूद थोड़ा सा फूड लेकर अलेक्जेंड्रिया जाने के लिए तैयार था। मैगी निगान को याद दिलाती है कि उन लोगों का मिशन अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ था। निगान और मैगी उस मोमेंट पर आपस में बहस करने लग जाते हैं। तभी वहां पर गैब्रियल और एलाइजा पहुंच जाते हैं। गैब्रियल उन सभी लोगों को डैरिल और फ्रॉस्ट का वेट करने के लिए कहता है। मैगी भी गैब्रियल की इस बात को मान लेती है। इधर कॉमनवेल्थ में यूजीन, एजेकल और प्रिंसेस जो कि बंदी बना लिए गए थे, उन लोगों को एक सुपरवाइजर आकर इन्फॉर्म करता है कि अगर उन लोगों के ऊपर क्राइम सिद्ध हो गया तो उन लोगों को पनिश किया जाएगा। स्टेफनी हॉर्न्सबाई को लेकर वहां पर पहुंच जाती है। हॉर्न्सबाई वहां पर सुपरवाइजर को सभी लोगों को छोड़ने का इंस्ट्रक्शन देता है। स्टेफनी उन लोगों को बताती है कि हॉर्न्सबाई उन लोगों को सजा से बचा सकता था, लेकिन फिर भी उन लोगों को पनिशमेंट के रूप में थोड़ा बहुत जुर्माना देना पड़ेगा। हिलटॉप में कैथ अपने आप को बचाने के लिए कैरोल को thanks कहता है। वो उन लोगों को बताता है कि उन लोगों का एक साथी केव से जिंदा वापस निकल चुका था। वो सभी लोग समझ जाते हैं कि केत कोनी के बारे में बात कर रहा था। एरन अगले दिन सुबह कोनी को ढूंढने के लिए बात करता है और वो सभी लोग हिलटॉप से बाहर निकल जाते हैं।
कोनी और वर्जिल दोनों ही जंगल के अंदर आ चुके थे। वर्जिल कोनी को पास ही में मौजूद एक घर में चलने के लिए कहता है। कोनी वर्जिल को आगे ही बढ़ते रहने के लिए कहती है। तभी उन लोगों को कोई अपनी ओर आते हुए दिखाई देता है। वो दोनों उसे अपनी ओर आते हुए देखकर वहाँ से भाग लेते हैं। वो दोनों ही भागते हुए उसी घर के अंदर पहुँच जाते हैं। कोनी तुरंत ही फ्रंट डोर को बंद कर लेती है। उस घर को चारों ओर से वॉकर्स घेर लेते हैं। एरन और कैरोल अलेक्जेंड्रिया पहुँच चुके थे। वो वहाँ पहुंचकर कोनी को ढूँढने की प्लानिंग बनाते हैं। मेघना अचानक ही देखती है कि कैली वहाँ से गायब है। अगले सीन में केली को दिखाया जाता है, जो कि अकेली ही कोनी को ढूँढने के लिए वहाँ से निकल चुकी थी। इधर कोनी और वर्जिल दोनों ही उस घर को पूरी तरह से चेक करते हैं और वो दोनों लिविंग रूम के अंदर पहुँच जाते हैं। वर्जिल कोनी को बताता है कि वो घर पूरी तरह से खाली था, लेकिन कोनी को अभी भी उस घर के खाली होने का एहसास नहीं था। वर्जिल कोनी को सोने के लिए सजेस्ट करता है, क्योंकि वो बहुत दिन से सोई नहीं थी, लेकिन कोनी क्योंकि अपने आप को अभी भी अनसेफ समझ रही थी, वो उस घर को दोबारा से चेक करने के लिए उठ जाती है। मेरिडियन में कार्वर लगातार फ्रॉस्ट को टॉर्चर कर रहा था और उससे उनके ग्रुप के बारे में पूछताछ कर रहा था। फ्रॉस्ट कार्वर को कुछ भी नहीं बताता। तब वो डेरिल को फ्रॉस्ट से इंफॉर्मेशन निकलवाने के लिए कहता है। डेरिल उस वक्त फ्रोस्ट को एक चौक होल्ड में डाल देता है और उससे उसके साथियों के लोकेशन के बारे में पूछने लग जाता है। फ्रॉस्ट डेरिल को कुछ भी बताने से मना कर देता है। डेरिल तुरंत ही फ्रॉस्ट की उंगली को काट देता है और वो उसे डराकर उसके फ्रेंड्स के लोकेशन को बताने के लिए कहता है। फ्रॉस्ट इन सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा डर जाता है और वो अपने फ्रेंड्स के प्रेजेंट लोकेशन के बारे में उन लोगों को बता देता है। पोप लिया को कुछ रीपर्स को लेकर उस जगह पर जाने के इंस्ट्रक्शंस देता है। इधर कोनी पूरे घर को सर्च कर रही थी, तभी उसे मेडिकल कैबिनेट के पीछे बने हुए होल से दो आँखें अपनी ओर झांकती हुई दिखाई देती है। वो तुरंत ही वर्जिल के पास आ जाती है और उसे बताती है कि उस घर में वो लोग अकेले नहीं हैं। इधर मेरिडियन में डेरिल, लिया, कार्वर और कुछ रीपर्स सभी लोग सप्लाई डिपोट तक पहुँच चुके थे। डेरिल बाहर से एक हैंगिंग टेलीफोन वायर को हिलाकर अंदर मौजूद मैगी को अपने आने का संकेत दे देता है। सप्लाई डिपोट के अंदर से मैगी उस हिलते हुए टेलीफोन वायर को देख लेती है। रीपर्स उस सप्लाई डिपोट के अंदर पहुँच जाते हैं। उन लोगों को सप्लाई डिपोट के अंदर कोई भी नहीं मिलता। लिया ये देखकर अपने पूरे ग्रुप को पूरे टाउन की तलाशी लेने के लिए कहती है। इधर जंगल में कैली कोनी के छोड़े हुए कैंप तक पहुँच चुकी थी। उसे वहाँ पर कोनी की नोटबुक मिल जाती है और वो उसे देखकर रोने लग जाती है। वर्जिल कोनी के बोलने से मेडिकल कैबिनेट को चेक करता है, उसे वहाँ पर कोई भी दिखाई नहीं देता। वर्जिल समझता है कि कोनी बहुत दिनों से सोई नहीं थी और इस कारण से उसे हेलुसिनेशन हो रहा था। कोनी उस घर में रुकने के लिए तैयार नहीं होती और वो वर्जिल से बाहर चलने के लिए कहकर वहाँ से निकल जाती है। तभी कोई उसके पीछे से दरवाजे को बंद कर देता है। एक अनजान साया चार पैरों पर चलता हुआ कोनी को दिखाई देता है।
कोनी ये देखकर बहुत बुरी तरह से डर जाती है और वो अपने आप को एक कमरे के अंदर बंद कर लेती है। वो आदमी जो कि चार पैरों पर चल रहा था, वो लगातार कोनी के दरवाजे को खड़खड़ाने लग जाता है। इधर मेरिडियन में रीपर्स एक दूसरे घर के अंदर पहुँच चुके थे। लिया को वहाँ पर कुछ बैंडेजेस दिखाई देती है। वो समझ जाती है कि उस घर में थोड़ी देर पहले तक कोई मौजूद था। डेरिल को वहीं फ्लोर पर बना हुआ एक दरवाज़ा दिखाई देता है। डेरिल तुरंत ही वहाँ मौजूद कारपेट को उस दरवाजे के ऊपर सरका देता है। डेरिल वहाँ मौजूद सभी रीपर्स को मैगी के ग्रुप को टाउन में खोजने के लिए कहता है। कार्वर को डेरिल की एक्टिविटीज से डाउट हो जाता है और वो उससे बहस करने लग जाता है। लिया तुरंत ही कार्वर को एक बार फिर से घर के अंदर चेक करने के लिए भेज देती है। मैगी, निकान, गैब्रियल और एलाइसा सभी उस घर के बेसमेंट में मौजूद थे और ऊपर हो रही सभी बातों को सुन रहे थे। इधर कैरोल, रोशिता और मेघना को जंगल के अंदर केली दिखाई दे जाती है। केली उन लोगों को कोनी के कैंप के बारे में बताती है। मेघना को कोनी की नोटबुक पढ़ने के बाद पता चलता है कि कोनी और वर्जिल को कोई फॉलो कर रहा था। वो लोग कोनी को ढूँढने के लिए आगे की ओर बढ़ जाते हैं। इधर उस घर में कोनी अकेले ही बहुत ज़्यादा घबरा रही थी। वो उस घर के बेसमेंट के अंदर पहुँच चुकी थी। उसे वहाँ पर बहुत सारी ह्यूमन बोन्स दिखाई देती है। वो उन बोन्स को देखकर बहुत ज़्यादा डर जाती है। तभी वो अनजान आदमी अचानक ही उस रूम के अंदर घुस जाता है। कोनी दीवार के अंदर बने हुए एक स्पेस के अंदर घुस जाती है और वहाँ छिप जाती है। इधर वर्जिल भी एक और रूम के अंदर घुस जाता है और दरवाजे को बंद कर लेता है। एक अनजान साया लगातार वर्जिल के दरवाजे को खटखटाता है। इधर कोनी छिपे हुए एक दरार से वर्जिल को देख लेती है। वो तुरंत ही आवाज़ लगाकर वर्जिल को अपनी ओर अट्रैक्ट करना चाहती है, लेकिन तभी वो देखती है कि वो आदमी वर्जिल के ऊपर अटैक कर चुका था। वर्जिल उस आदमी का सामना करने लग जाता है। कोनी वर्जिल को बचाने के लिए आवाज़ें करके उस आदमी का ध्यान अपनी ओर अट्रैक्ट करती है। वर्जिल जैसे ही देखता है कि उस आदमी का ध्यान कोनी की ओर है, वो तुरंत ही उसे मार डालता है। कोनी वर्जिल की मदद करने के लिए अपने हाथ को दीवार से बाहर निकाल देती है। वर्जिल कोनी को पहचान जाता है और उसे दीवार से बाहर निकाल लेता है। इधर मेरिडियन में डेरिल और कार्वर लगातार आपस में बहस कर रहे थे। डेरिल कार्वर से रीपर्स के प्लान के बारे में बात करने लग जाता है। वो जानता था कि मैगी और उसके सभी साथी उन लोगों की बातों को सुन रहे थे। कार्वर डेरिल को उस वक्त कायर कहता है और वो उसे कहता है कि वो उन लोगों के लिए लॉयल नहीं है। डेरिल कार्वर की इस बात को एडमिट करता है और उसे बताता है कि वो वहाँ पर सिर्फ़ लिया के लिए मौजूद है और वो सिर्फ़ लिया की ही परवाह करता है। कार्वर तभी फ्लोर के डोर को देख लेता है और वो तुरंत ही उसे खोल देता है। वो सभी देखते हैं कि बेसमेंट खाली था और वहाँ पर कोई भी मौजूद नहीं था। इधर मैगी अपने पूरे ग्रुप के साथ बेसमेंट से बाहर निकल चुकी थी। कैरोल अपने पूरे ग्रुप के साथ कोनी की खोज कर रही थी। कैली उन लोगों को एक डायरेक्शन में चलने के लिए कहती है। अगले सीन में वर्जिल और कोनी को दिखाया जाता है। वर्जिल बहुत बुरी तरह से घायल था। वो कोनी को एक नाइफ देता है और उसे वहाँ से बाहर निकलने के लिए कहता है।
कोनी वर्जिल को वहीं पर छोड़कर जाने के लिए तैयार नहीं होती। वो दोनों ऊपर मौजूद क्रिएचर्स को आवाज़ करते हुए सुन लेते हैं और वो अपने वेपन्स लेकर उनका सामना करने के लिए तैयार हो जाते हैं। वो ह्यूमन चौपाई चारों तरफ़ से वर्जिल और कोनी के ऊपर अटैक कर देते हैं। उनमें से एक क्रिएचर वर्जिल को बाइट कर लेता है। कोनी को ये सब देखकर एक आइडिया आता है। वो वहाँ मौजूद एक वॉकर के गट को अपने आप में लपेट लेती है और फ्रंट दरवाजे को खोल देती है। कोनी वर्जिल को प्रोटेक्ट कर लेती है और इधर फ्रंट डोर से बहुत सारे वॉकर्स अंदर आ जाते हैं। वो सभी वॉकर्स उन ह्यूमन चौपाई पर अटैक कर देते हैं और उन्हें खा लेते हैं। कोनी और वर्जिल क्योंकि वॉकर्स के गट में लिपटे हुए थे, वॉकर्स उनकी ओर ध्यान भी नहीं देते। वो लोग वॉकर्स से पूरी तरह से बच जाते हैं। वो दोनों ही उस घर से बाहर निकल जाते हैं, लेकिन वो तुरंत ही बेहोश हो जाते हैं। उस घर से दो ह्यूमन चौपाए बाहर निकलते हैं, लेकिन कैली तुरंत ही उन्हें अपने स्लिंग शॉट से नीचे गिरा देती है। कैली इसके बाद कोनी और वर्जिल के पास पहुँच जाती है। इधर रीपर्स मेरिडियन वापस लौटकर आ जाते हैं। कार्वर पोप को बताता है कि मैगी अपने ग्रुप के साथ वहाँ से जा चुकी थी। पोप उन सभी लोगों को बताता है कि वो उनके जाने के बाद लगातार फ्रॉस्ट को इंटरोगेट कर रहा था और उससे उसने बहुत सारी इंफॉर्मेशन ले ली थी। वो सभी लोग फ्रॉस्ट को देखते हैं जो कि वहाँ पर एक तरफ़ बंधा हुआ था और अब रीएनिमेट हो चुका था। पोप कार्वर से अकेले में बात करने के लिए उसे वहीं पर रोक लेता है। लिया ये सब देखकर डैरिल की ओर देखती है। मैगी, नेगान, गैब्रियल और एलाइसा सभी मेरिडियन की ओर मूव कर चुके थे। नेगान देखता है कि वो लोग नंबर्स में बहुत कम थे। वो मैगी से इस बारे में बात करता है और मैगी तुरंत ही नेगान को अलेक्जेंड्रिया लौटने के लिए कहती है। नेगान देखता है कि वो लोग इस तरह से रीपर्स से नहीं जीत सकते थे। वो मैगी से अपने एक प्लान को डिस्कस करता है। तभी उन लोगों को वॉकर्स में एलाइसा की बहन की एक बेस्ट फ्रेंड दिखाई दे जाती है। मैगी उस वॉकर को देखकर कसम खाती है कि वो रीपर्स से उनकी मौत का बदला ज़रूर लेगी। कॉमनवेल्थ कम्युनिटी में यूजीन और स्टेफनी को बाउंड्री के बाहर मौजूद वॉकर्स को मारने की पनिशमेंट मिली थी। यूजीन और स्टेफनी उस वक्त हॉर्न्सबाई के बारे में बात करते हैं। स्टेफनी यूजीन को बताती है कि वो लोग उसके ऊपर पूरी तरह से भरोसा कर सकते थे और वो उनकी हर तरह से मदद कर सकता था। इजैकल और प्रिंसेस भी एक तरफ़ बिल्डिंग में मौजूद वॉकर्स को मार रहे थे। इजैकल को तभी बहुत जोरों से खांसी होने लग जाती है और उसे दर्द भी होने लग जाता है। स्टेफनी इजैकल की हालत को देखकर मेडिकल हेल्प के लिए हॉर्सबाई को बुलाती है। वो लोग मर्सर को एक यंग कपल को गार्ड करते हुए देखते हैं। इधर युमिको एक कॉमनवेल्थ ऑफिसर से बात कर रही थी। ऑफिसर युमिको से उसको दिए जाने वाली पोस्ट के बारे में बात करता है। युमिको ऑफिसर से अपने सभी दोस्तों के वापस जाने के बारे में बात करती है। ऑफिसर युमिको को क्लियर करता है कि पनिशमेंट के बाद उन सभी लोगों को छोड़ दिया जाएगा और वो अपने घर वापस जा सकते थे। युमिको इसके बाद उस ऑफिसर से गवर्नर मिल्टन से मिलने के बारे में बात करती है। मेरिडियन में डेरिल घूम कर सब और देख रहा था। उसे वहाँ पर बना हुआ फ़ूड शेड दिखाई देता है। वो एक रीपर को बाहर निकलते हुए देख लेता है। तभी वो रीपर्स की सर्च पेट्रोल टीम को वापस लौटते हुए देखता है। मैगी एलाइजा के फ्रेंड को दफना चुकी थी। गैब्रियल उसकी ग्रेव पर खड़ा होकर उसके लिए प्रेयर करता है। मैगी इसके बाद गैब्रियल को एक मिशन पर भेज देती है। वो गैब्रियल को ऑर्डर देती है कि अगर उसे इस बीच कोई भी रीपर दिखाई दे तो वो उसे तुरंत ही मार डाले। मैगी इसके बाद निगान को फोर वॉकर्स को ढूँढने के लिए कहती है। इधर मेरिडियन में सर्च टीम आकर पोप को बताती है कि उन लोगों को मैगी के ग्रुप के बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिली थी। पोप ये सुनकर उस टीम के ऊपर बहुत बुरी तरह से चिल्लाने लग जाता है। पोप समझता था कि डैरिल बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और वो मैगी की टीम के बारे में पता लगा लेगा। पोप लिया को डैरिल के साथ जाकर मैगी के ग्रुप को ढूँढने के लिए कहता है। डैरिल लिया के साथ जाकर मेरिडियन के चारों ओर खोजने लग जाता है। डैरिल मैगी की खोज में लिया के साथ मेरिडियन के बाहर निकल जाता है। डैरिल से बातों में लिया उसे बताती है कि पोप उसके लिए एक फादर के समान है और वो उसकी पूरी बातों को मानती है। इधर मैगी एक वॉकर के मास्क को पहन चुकी थी और वो जंगल में वॉकर्स के समान चलने की प्रैक्टिस कर रही थी। नेगान मैगी को इस बारे में इंस्ट्रक्शंस दे रहा था। नेगान मैगी को टेस्ट करने के लिए एक वॉकर को उसकी ओर भेज देता है। वो वॉकर पहले तो मैगी की ओर बढ़ता है, लेकिन फिर डिस्ट्रैक्ट होकर दूसरी ओर चला जाता है। मैगी उस वॉकर को अपनी ओर आता हुआ देखकर बहुत ज़्यादा डर जाती है और वो एक चट्टान से टकराकर नीचे गिर जाती है। वॉकर तुरंत ही मैगी की ओर अट्रैक्ट होकर उसकी ओर आगे बढ़ जाता है। एलाइजा आगे बढ़कर उस वॉकर को मार डालता है। इधर गैब्रियल मेरिडियन के बाहर पहुँच चुका था और वो बाइनोकुलर से मेरिडियन की एक्टिविटीज़ देख रहा था। गैब्रियल इस बारे में मैगी को इन्फॉर्म करता है। गैब्रियल एक रीपर मिनिस्टर मैंसिया को अकेले घूमते हुए देख लेता है। गैब्रियल मैंसिया का पीछा करते हुए ग्रेव्स तक पहुँच जाता है। मैंसिया को अपना पीछा करने का अंदाज़ा हो जाता है और वो अपने नाइफ को अपने हाथ में पकड़ लेता है। गैब्रियल अपनी तलवार लेकर उसका सामना करने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन मैंसिया तुरंत ही वहाँ से वापस लौट जाता है। कॉमनवेल्थ में युमिको ट्रेन स्टेशन पर जाकर एक बार फिर से टॉमी से मुलाकात करती है। टॉमी apocalypse से पहले एक डॉक्टर था और उसने कॉमनवेल्थ में एक बेकर बनना चूज़ किया था। टॉमी युमिको से अपने डॉक्टर के प्रोफेशन को कॉमनवेल्थ से सीक्रेट रखने के लिए कहता है। युमिको टॉमी को बताती है कि उसकी गवर्नर मिल्टन के साथ मीटिंग तय हो चुकी है। तभी बहुत सारे सोल्जर्स वहाँ पर पहुँच जाते हैं और वो टॉमी को अरेस्ट करके वहाँ से ले जाते हैं। अगले सीन में मैगी को दिखाया जाता है, जो कि विस्पर्स का मास्क पहने हुए थी और वॉकर्स के बीच में चलते हुए जा रही थी। नेगान मैगी की इस प्रोग्रेस से बहुत ज़्यादा खुश होता है।
एलाइजा और मैगी उस वक्त नेगान के बारे में बात करते हैं। मैगी समझ नहीं पा रही थी कि नेगान पूरी तरह से बदल चुका था या वो बदला लेने के बारे में कोई प्लानिंग कर रहा था। कॉमनवेल्थ में युमिको हॉर्न्सबाई के पास पहुंच जाती है और उससे टॉमी के बारे में बात करती है। हॉर्न्सबाई युमिको को अश्योर करता है कि टॉमी रात तक घर पहुंच जाएगा और उसके दोस्त भी जल्दी ही वहां से आज़ाद कर दिए जाएंगे। हॉर्न्सबाई युमिको को क्लियर करता है कि वो उसकी मदद कर रहा था और बदले में वो चाहता था कि युमिको भी उसकी मदद करे। मेरिडियन में डैरिल और लिया को एक आदमी दिखाई दे जाता है। वो आदमी डैरिल और लिया को बताता है कि उसकी वाइफ बहुत बुरी तरह से घायल है। लिया उस आदमी के बारे में पोप से रेडियो पर बात करती है और पोप उन दोनों को उस आदमी को मारने का इंस्ट्रक्शन देता है। नेगान मैगी से अपने ग्रुप सेवियर्स के बारे में बात करता है। नेगान मैगी को बताता है कि उन लोगों के आउटपोस्ट पर अटैक करने के बाद उसके लोग उसके ऊपर भरोसा करना कम कर चुके थे और उसे अपने आदमियों का ट्रस्ट हासिल करना था। नेगान मैगी को बताता है कि उसने अपने सभी आदमियों को प्रोटेक्ट करने का वादा किया था और इसीलिए उसने रिक के ग्रुप को वहां पर रोका था और उसके ग्रुप को डराने के लिए उसने उनके दो आदमियों को मारा था। नेगान मैगी को बताता है कि वो अपने ग्रुप को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ भी कर सकता था और अब वो क्योंकि मैगी और उसके ग्रुप के साथ है और वो उन लोगों को बचाने के लिए कुछ भी कर सकता था। नेगान मैगी को कहता है कि उन दोनों को एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट करना होगा। कॉमनवेल्थ में इजेकिल मेडिकल ट्रीटमेंट लेने के बाद यूजीन और प्रिंसेस के पास आ जाता है। हॉर्न्सबाई यूजीन और स्टेफनी को एक नई लोकेशन को वॉकर से क्लियर करने के लिए भेज देता है और वो इजेकिल और प्रिंसेस को अपने साथ आने के लिए कहता है। मेरिडियन में गैब्रियल अपने ग्रुप के पास वापस लौट कर आ जाता है। वो मैगी को बताता है कि उन्हें जो कुछ चाहिए था वो मेरिडियन में मौजूद है। कॉमनवेल्थ में यूजीन और स्टेफनी दोनों ही कुछ वॉकर्स को उस कपल के पास आते हुए देखते हैं जिसे उन्होंने मर्सर को गार्ड करते हुए देखा था। स्टेफनी और यूजीन वहां आने वाले वॉकर्स को मार डालते हैं। सेबेस्टियन जो कि उस कपल में एक था, वो उन दोनों के ऊपर बहुत बुरी तरह से चिल्लाने लग जाता है। सेबेस्टियन समझता है कि उन लोगों ने उसकी डेट को खराब कर दिया था। स्टेफनी तभी वहां आने वाले एक और वॉकर को मार डालती है। उस वॉकर की ब्लड के छींटों से सेबेस्टियन की गर्लफ्रेंड की ड्रेस खराब हो जाती है और सेबेस्टियन स्टेफनी के ऊपर बहुत जोरों से चिल्लाने लग जाता है। यूजीन सेबेस्टियन को स्टेफनी के ऊपर चिल्लाते हुए देखता है और वो आगे बढ़कर उसके मुंह पर एक पंच मार देता है। बहुत सारे ट्रूपर्स यूजीन को चारों ओर से घेर लेते हैं। हॉर्न्सबाई और मर्सर भी वहां पर पहुंच जाते हैं। इधर युमिको गवर्नर मिल्टन से मिलने के लिए उनके ऑफिस पहुंच चुकी थी। उसकी मुलाकात उनकी असिस्टेंट मैक्स से होती है। मैक्स युमिको को बताती है कि उसकी मीटिंग कैंसिल हो चुकी है क्योंकि गवर्नर के बेटे सेबेस्टियन के ऊपर किसी ने अटैक कर दिया था। यूजीन को जेल में बंद कर दिया गया था।
हॉर्न्सबाई यूजीन से जेल में मिलने के लिए जाता है। हॉर्न्सबाई यूजीन को बताता है कि वो एक ही तरह से वहाँ से बाहर निकल सकता था अगर वो अपनी कम्युनिटी की लोकेशन और वहाँ मौजूद लोगों के बारे में यहाँ के लोगों को पूरी जानकारी दे दे। हॉर्न्सबिल वहाँ से जाने लग जाता है, तब यूजीन उसे रुकने के लिए कहता है। मेरिडियन में मैगी, नेगान और एलाइसा वॉकर्स के मास्क को पहनकर वॉकर्स के एक हर्ट को लीड कर रहे थे। वो लोग वहीं एक बिल्डिंग में से बहुत सारे वॉकर्स को बाहर निकाल लेते हैं। बिल्डिंग में मौजूद सभी वॉकर्स उन लोगों के ग्रुप को ज्वाइन कर लेते हैं। डेरिल और लिया उस स्ट्रेंजर के साथ उस बिल्डिंग में पहुँच चुके थे जहाँ पर उसकी वाइफ मौजूद थी। लिया देखती है कि उसकी वाइफ को वॉकर्स ने बाइट कर लिया था। वो उस आदमी को अपने बेटे के साथ वहाँ से दूर जाने के लिए कहती है। उन लोगों के वहाँ से जाने के बाद उस आदमी की वाइफ लिया से अपने आप को मारने के लिए कहती है। लिया उसे मारने के लिए अपनी राइफल उठाती है, लेकिन वो उसे मार नहीं पाती। डेरिल ये देखकर तुरंत ही उस औरत को मार डालता है। डेरिल लिया की हालत को देख चुका था। वो उससे अपने ग्रुप के बारे में बात करने के लिए आगे बढ़ता है। तभी उन लोगों को रेडियो पर मेरिडियन वापस लौटने का इंस्ट्रक्शन आता है। मैगी, निकान और एलाइसा वॉकर्स के हॉट को लेकर मेरिडियन की ओर बढ़ चुके थे। एलाइजा को तभी उन वॉकर्स में अपनी मरी हुई बहन दिखाई देती है। वो उसे देखकर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। मैगी ये देखकर एलाइजा के हाथ को पकड़ लेती है। पोप अपने सभी साथियों के साथ मेरिडियन के वॉल के ऊपर से उसकी ओर बढ़ते हुए वॉकर्स के हॉट को देख रहा था। लिया देखती है कि वॉकर्स का हॉट एक पर्टिकुलर पैटर्न फॉलो करते हुए आगे की ओर बढ़ रहा था। डेरिल उन लोगों को ऑफर करता है कि वो वॉकर्स के हॉट को मेरिडियन से दूर ले जा सकता था। पॉप को डेरिल की बात बहुत ही अच्छी लगती है, लेकिन वो डेरिल की जगह वेल्स को वॉकर्स के हार्ट को दूर करने के लिए बाहर भेज देता है। वेल्स तुरंत ही मेरिडियन के बाहर निकलकर वॉकर्स के हॉर्ट को डाइवर्ट कर देता है और रेडियो पर पॉप को इस बारे में बता देता है। तभी बहुत सारे वॉकर्स निकलकर उसके सामने आ जाते हैं। एक वॉकर तुरंत ही वेल्स को स्टैब कर देता है। वेल्स ये सब देखकर बहुत ज्यादा डर जाता है। तभी उसे वॉकर्स आकर चारों ओर से घेर लेते हैं। अगले सीन में अलेक्जेंड्रिया को दिखाया जाता है, जहाँ के बहुत बड़ा तूफान आ चुका था। एक ग्रुप एरन के घर के अंदर छिपा हुआ था। तूफान के कारण एरन के घर के दरवाजे और खिड़कियां बहुत बुरी तरह से आवाज कर रहे थे। नेबिला वहां मौजूद सभी बच्चों का ध्यान रख रही थी, जबकि कोने वर्जिल को संभाल रही थी। रोशिता अलेक्जेंड्रिया की वॉल को गिरते हुए देखती है। मेरिडियन में लिया वेल्स की मदद करने के लिए जाना चाहती थी, लेकिन उसे पोप रोक लेता है। पोप लिया को बताता है कि वेल्स ऑलरेडी मर चुका है। लिया समझ जाती है कि पोप को पता चल चुका है कि वॉकर्स के हार्ट को मैगी लीड कर रही थी और उसने यही चेक करने के लिए वेल्स को वहां पर भेजा था। लिया पोप को याद दिलाती है कि वेल्स उनकी फैमिली का एक मेंबर था, लेकिन पोप लिया की बात को इग्नोर करता है और उसे बताता है कि वेल्स की डेस्टिनी में मरना लिखा हुआ था। इधर अलेक्जेंड्रिया में एरन अपनी किचन के अंदर लोगों की एक मीटिंग रखता है। वो सभी लोगों को बताता है कि अलेक्जेंड्रिया की एक वॉल तूफान के कारण गिर चुकी थी और उन लोगों की विंड मिल में आग लग चुकी थी, जिसके कारण वॉकर्स डिस्ट्रैक्ट होके उनकी तरफ मूव कर चुके थे। एरन अपने सभी लोगों से दो टीम बनाकर एक टीम को अलेक्जेंड्रिया की वॉल को रिपेयर करने के लिए कहता है और दूसरी टीम को विंड मिल की फायर को रोकने के लिए कहता है। कैरोल, कोनी और कैली तीनों ही वॉल को फिक्स करने के लिए बाहर निकल जाते हैं, जबकि एरन और मेघना फायर को रोकने के लिए निकल जाते हैं। रोशिता सभी लोगों की सेफ्टी के लिए वहीं पर रुक जाती है। मेरिडियन में पोप डेरिल से मैगी के बारे में बात करता है। डेरिल पोप को बताता है कि मैगी एक बहुत ही अच्छी निशानेबाज है और उसे उस वक्त उसे पेड़ों के बीच में ढूंढना चाहिए। तभी कार्वर रेडियो पर पोप को बताता है कि वॉकर्स का हॉर्ड वापस लौटने लगा था। पोप तुरंत ही वॉकर के हॉर्ड को देखता है और सभी लोगों को बताता है कि वॉकर्स का हॉर्ड मेरिडियन के गेट तक कभी भी नहीं पहुंच सकता था। वो सभी लोग देखते हैं कि वॉकर्स जैसे ही मेरिडियन की गेट की ओर बढ़ने लगे थे, वो सभी वहां बिछी हुई माइंस के ऊपर से एक्सप्लोड होने लगे थे। अलेक्जेंड्रिया में रोशिता, डियाना और लीडिया के साथ मिलकर सभी विंडोज को वुडन बोर्ड से कवर कर देती हैं। जुडिथ ग्रेसी को कंफर्ट कराने की कोशिश करती है। ग्रेसी एक तलवार लेकर इमेजिनरी वॉकर से फाइट करने लग जाती है। तभी एक वॉकर विंडो के पास पहुंचकर उसे पकड़ लेता है। जुडिथ तुरंत ही उस वॉकर के आर्म को काट डालती है। बारबरा और वर्जिल तुरंत ही बच्चों को विंडो से दूर रहने के लिए कहते हैं। वॉकर्स एरन के घर को चारों ओर से घेर लेते हैं और वो दरवाजे से अंदर आने की कोशिश करने लग जाते हैं। रोशिता और लीडिया ये देखकर फ्रंट दरवाजे को बंद करने की कोशिश करने लग जाते हैं। इधर मेरिडियन में वॉकर्स मेरिडियन के गेट की ओर मूव कर रहे थे और वो माइंस के कारण लगातार एक्सप्लोड हो रहे थे। लिया अपने लोगों के मारे जाने से बहुत ज्यादा दुखी थी, जबकि पोप लिया को क्लियर करता है कि ये उसके लोगों का उन लोगों के लिए सेक्रीफाइस था। डैरिल बायनाकुलर से वॉकर्स के ग्रुप की ओर देखता है। वो उस ग्रुप में मैगी और अपने सभी साथियों को वॉकर्स के मास्क को पहने हुए पहचान लेता है। मैगी और गैब्रियल दोनों ही उस वॉकर्स के हॉर्ड से सेपरेट हो जाते हैं और वो दोनों ही सेंट्री पोस्ट पर पहुंच जाते हैं। सेंट्री पोस्ट को पावेल गार्ड कर रहा था। टेरिल तुरंत ही पावेल के पास पहुंच जाता है और उसे पीने के लिए सिगरेट ऑफर करता है। डैरिल जानबूझकर सिगरेट्स को नीचे गिरा देता है। पॉवेल जब सिगरेट्स उठाने के लिए नीचे झुकता है तब डैरिल तुरंत ही उसे मार डालता है। डैरिल मैगी और गैब्रियल को देख चुका था, वो उन्हें अंदर जाने के लिए रास्ता बता देता है। डैरिल इसके बाद फूड शेड के ताले को तोड़ देता है। नेगान और एलाइसा दोनों ही वॉकर्स के हॉर्ड को कंट्रोल कर रहे थे। उन लोगों के पास पहुंचते ही तभी एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन होता है। इसी बीच डैरिल पोप लिया और ऑस्टिन के पास पहुंच जाता है। लिया डैरिल को बताती है कि वॉकर्स इधर उधर फैल चुके थे। डैरिल लिया को बताता है कि वो लोग इधर उधर नहीं फैले थे, वो लोग और ज्यादा नंबर्स में बढ़ते जा रहे थे। इधर नेगान और एलाइसा दोनों ही वॉकर्स के हॉट के साथ वॉल तक पहुँच चुके थे। पोप ये देखते हुए लिया को हवाचा को सिक्योर करने के लिए कहता है। इधर मैगी और गैब्रियल जलते हुए ट्रैश में होते हुए मेरिडियन के अंदर पहुँच चुके थे। मैगी उस वक्त गैब्रियल से अपने आगे के प्लान को डिस्कस करती है और उसे अपने सिग्नल का इंतजार करने के लिए कहती है। अलेक्जेंड्रिया में वॉकर्स फ्रंट डोर को करीब करीब तोड़ चुके थे। रोशिता ये देखकर तुरंत ही बाहर निकल जाती है और वो बाहर मौजूद वॉकर्स को एक एक करके मारने लग जाती है। मेरिडियन में गैब्रियल एक बिल्डिंग के अंदर पहुंच जाता है और वो एक सीक्रेट कंपार्टमेंट के अंदर पहुंच जाता है। गैब्रियल जो चाहता था उसे वहां पर वो सब कुछ मिल जाता है। डेरिल, लिया और एंचेटा रूफ टॉप के ऊपर पहुंच जाते हैं। एंचेटा उन लोगों को हवाचा के बारे में बताता है। हवाचा एक मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर था जो कि उसने डिजाइन किया था। डेरिल हवाचा को देखकर बहुत ज्यादा डर जाता है और वो उसे कहता है कि क्या वो अभी भी पोप के ऊपर ट्रस्ट करती थी। लिया डेरिल के सामने एडमिट करती है कि उसे पोप का अपने लोगों को सेक्रीफाइस करना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता था। डेरिल उस मोमेंट पर लिया को बता देता है कि वो जिन दुश्मनों से लड़ रहे थे वो असल में डेरिल के दोस्त थे। डेरिल लिया से अपने दोस्तों को न मारने के लिए कहता है। लिया डेरिल की इन बातों को सुनकर सोच में पड़ जाती है। तभी वहां पर पोप पहुंच जाता है। मैगी एक ट्रक को ड्राइव करती हुई फ्रंट गेट तक पहुंच जाती है। वो फ्रंट गेट तक पहुंचने के बाद ट्रक से बाहर जंप कर देती है। ट्रक के मेरिडियन के गेट के अंदर घुसते ही वॉकर्स उसके पीछे मेरिडियन के गेट के अंदर घुस जाते हैं। इधर पोप एंचेटा को हवाचा को लॉन्च करने का ऑर्डर दे देता है। लिया पोप को बताती है कि अगर उन लोगों ने हवाचा को लॉन्च कर दिया तो उसके कारण उनके अपने आदमी भी मारे जाएंगे। पोप लिया की इन बातों को इग्नोर करता है और उसे बताता है कि अब उन लोगों के सेक्रीफाइस करने का समय आ चुका है। एंचेटा तब तक हवाचा को इग्नाइट कर चुका था। डेरिल अपना नाइफ लेकर पोप के ऊपर अटैक कर देता है। लिया तुरंत ही पोप के ऊपर अटैक कर देती है। डेरिल अपने नाइफ को एंचेटा को फेंक देता है और वो इग्नाइट हुए हवाचा के वायर को भी बुझा देता है। मैगी का कोर्टयार्ड में एक रीपर से सामना हो जाता है। इधर गैब्रियल जो कि एक विंडो के पीछे पहुंच चुका था, वो राइफल से रीपर्स का निशाना लेकर उन्हें मारने लग जाता है। पोप जो कि अभी भी जिंदा था, वो ग्राउंड के ऊपर क्राउल करने लग जाता है। लिया उसकी नेक पर एक और स्टेप करके उसे मार डालती है। डेरिल लिया के पास पहुंच जाता है और उसे अपने साथ बाहर चलने के लिए कहता है। लिया डेरिल की ओर देखती है और वो रेडियो पर अपने सभी आदमियों को मैसेज करके बता देती है कि डेरिल ने पोप को मार दिया है और अब वो उन लोगों का दुश्मन है। डेरिल लिया की इस बात को सुनकर हैरान हो जाता है। लिया डेरिल को बताती है कि वो अपने सभी साथियों को बचाने के लिए जो कुछ भी हो सकता है वो करेगी। डेरिल ये देखकर तुरंत ही वहां से बाहर की ओर भाग जाता है। डेरिल के जाते ही कार्वर और बून वहां पर पहुंच जाते हैं। लिया उन लोगों को मेन गेट को बंद करने का इंस्ट्रक्शन देती है और मेरिडियन के अंदर मौजूद अपने सभी दुश्मनों को मारने के लिए कहती है। अलेक्जेंड्रिया में वॉकर्स घर के अंदर घुसना शुरू कर चुके थे। रोशिता सभी लोगों को घर के ऊपर की ओर जाने के लिए कहती है। सभी लोग एक के बाद एक ऊपर की ओर जाने लग जाते हैं।
लीडिया रोशिता को कोको को लेकर ऊपर जाने के लिए कहती है और वो खुद गेट पर वॉकर्स का सामना करने के लिए रुक जाती है। इधर जुडिथ ग्रेसी को ढूंढते हुए बेसमेंट में पहुंच जाती है। ग्रेसी वहां पर वॉकर्स से लड़ाई करने के लिए वेपन्स ढूंढ रही थी। जुडिथ ग्रेसी को वहीं पड़ा हुआ एक पोल दे देती है और उसे अपने साथ ऊपर चलने के लिए कहती है। वॉकर्स तब तक बेसमेंट के अंदर घुस चुके थे। ग्रेसी और जुडिथ ये देखकर बाहर का दरवाजा बंद कर लेते हैं। वो देखते हैं कि तूफान का पानी बेसमेंट के अंदर भरना शुरू हो चुका था। इधर मेरिडियन में मैगी, डेरिल और नेगान रीपर्स के साथ फाइट कर रहे थे। लिया रेडियो पर मैसेज करके अपने सभी आदमियों को पीछे हटने का इंस्ट्रक्शन देती है। सभी रीपर्स कोर्टयार्ड को खाली कर देते हैं। लिया इसके बाद तुरंत ही रॉकेट को मैगी के ग्रुप की ओर लॉन्च कर देती है।